चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम जानते हैं कि आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 10 नवंबर 2024 दिन रविवार, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि आज दिन भर और पूरी रात रहेगी। श्रवण नक्षत्र दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र का आगमन होगा। वज्र योग आज शाम चार बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद सिद्धि योग की शुरुआत होगी। घर करण दोपहर एक बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा, फिर वणिज करण होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय शाम चार बजे से पांच बजे तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त जो दिन का सबसे शुभ समय माना जाता है, दोपहर ग्यारह बजे से बारह बजे तक रहेगा। आज चंद्रमा मकर राशि में गोचर करेंगे, जबकि सूर्य तुला राशि में स्थित रहेंगे। 10 नवंबर 2024 रविवार को आज का दिन आपके लिए विशेष साबित हो सकता है। आज आपके दृष्टिकोण में नया आयाम जुड़ सकता है या आप किसी अपरिचित व्यक्ति के दृष्टिकोण से गहरे रूप से प्रभावित हो सकते हैं। यह दिन आपको यह महत्वपूर्ण सीख देगा कि अपनी जिंदगी के वर्तमान संघर्षों और भविष्य को तय करने में सबसे अहम भूमिका आपको ही निभानी है। आपके कार्ड्स में इस समय कुछ बड़ी योजनाएं हैं, इसलिए अपने फैसले को ध्यान से लें और अपने जीवन साथी या साथी से राय अवश्य लें। आज का समय कानूनी मामलों या अनुबंधों से संबंधित बैठकों में भी व्यतीत हो सकता है। प्रियजनों द्वारा प्रदान किए गए ज्ञान पर विश्वास रखें, क्योंकि आपके ग्रह आज यही संकेत दे रहे हैं कि कड़ी मेहनत करें और फिर खुशी से समय बिताएं। आप उदार, जीवंत और आनंदित हैं और यह महत्वपूर्ण नहीं है कि आपके कदम कितने छोटे हैं, बस अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। आज का दिन शुभ रहेगा। सितारे कहते हैं कि आज जो भी काम आप करेंगे उसे पूरी मेहनत और समर्पण से करें, इससे आपको लाभ जरूर मिलेगा। कार्यक्षेत्र में आपका प्रभाव और महत्व बढ़ेगा और संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। बच्चों के साथ भी आप समय बिताएंगे। आज आपको कार्यक्षेत्र में यात्रा का सुखद परिणाम मिलेगा और रचनात्मक दृष्टिकोण से किए गए प्रयास सफल होंगे। आज आप सामाजिक कार्यों में सक्रिय रूप से हिस्सा लेंगे, जिससे समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। हालांकि कानूनी मामलों में आपको सावधान रहने की जरूरत है और किसी भी निर्णय में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। किसी पुराने मित्र से लंबी समय बाद मुलाकात हो सकती है। अपने विरोधियों से सतर्क रहना भी आवश्यक है।
सामाजिक गतिविधियों में आपका उत्साह और भागीदारी बढ़ेगी। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं में आपको सावधानी बरतनी होगी, खासकर खानपान में गड़बड़ी के कारण पेट संबंधी परेशानियां बढ़ सकती हैं। कुछ अजनबी लोगों से दूरी बनाकर रखना बेहतर रहेगा। यह उन्नति के लिए एक सकारात्मक समय है। आप में किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए साहस और आत्मविश्वास बना रहेगा। कोई रुका हुआ आय का स्रोत फिर से शुरू होगा और आप अपने कार्यों को व्यवस्थित ढंग से क्रियान्वित करने में सफल रहेंगे। पिछले कुछ समय से चल रही उथल-पुथल से आज आपको कुछ राहत मिलेगी। हालांकि हर काम में संयम बनाए रखना जरूरी होगा। विदेश में स्थित किसी व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, लेकिन अपेक्षाओं के अनुसार मदद नहीं मिलने से आपकी नाराजगी बढ़ सकती है। दूसरों से बड़ी अपेक्षाएं रखने की प्रवृत्ति को समझना होगा ताकि आप अपने व्यक्तित्व की कमजोरियों में बदलाव ला सकें। व्यापारी वर्ग को मित्रों से सहायता मिल सकती है, जिससे व्यापार का विस्तार संभव होगा। अच्छी खबरें भी मिलेंगी और सुकून की प्राप्ति होगी। खर्चों पर नियंत्रण रखना जरूरी है और धन का प्रबंधन सही तरीके से करना होगा। नौकरी में सजगता बनाए रखें। शाम का समय उत्साह और सकारात्मकता से भरा रहेगा। किसी भी प्रकार का लेन देन आज स्थगित रखें। छोटी छोटी नकारात्मक बातों से परेशान होने के बजाय समस्याओं का हल ढूंढने का प्रयास करें और अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें। राजनीतिक या सामाजिक गतिविधियों में अपनी छवि को बेहतर बनाए रखना आवश्यक है। आज आपकी लव लाइफ में घर में चल रहे आपसी मनमुटाव का समाधान होगा और परिवार के साथ धार्मिक या आध्यात्मिक स्थल पर जाने का भी अवसर मिल सकता है। आप अपने पार्टनर के साथ रोमांटिक समय बिताएंगे और दिन आलस और आराम से भरा रहेगा। अगर आप कुछ खास करने की योजना नहीं भी बनाते, तब भी आप अपने पार्टनर और परिवार के साथ अच्छा समय बिताकर दिन को विशेष बना लेंगे। आज महत्वपूर्ण मुद्दों को एक ओर रखकर जिंदगी की छोटी-छोटी खुशियों का आनंद लें। इससे आपको संतुष्टि और आनंद की अनुभूति होगी। एक करीबी मित्र आपकी तरफ आकर्षित हो सकता है। जल्द ही यह रिश्ता आपके जीवन को खुशबू से भर देगा। अपने लव लाइफ में अपने अनुभव और रचनात्मकता का उपयोग करके आप दोनों एक दूसरे के और भी करीब आ जाएंगे। आज आपका दिन इत्र की तरह महकने वाला है, क्योंकि आप अपने साथी के साथ एक ऐसा पल बिताएंगे जो कभी न भूलने वाला होगा। आज आपको कुछ खास महसूस होगा और अपने प्यार का इजहार करने की इच्छा भी होगी।
तो अधिक सोचें नहीं, आगे बढ़ें और अपने दिल की हर चाहत को पूरा करें। आज आपके करियर में बिक्री या खरीद के लिए सबसे उपयुक्त समय है, क्योंकि आपके सितारे आपके पक्ष में हैं। आज का अधिकांश समय धन के मामलों में व्यतीत होगा। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले अपने पार्टनर और करीबी साथी की सलाह अवश्य लें। कानूनी समझौतों से भी आज आपको लाभ मिलेगा। आज खुद से सवाल करें कि क्या आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं या जीवन के मजे ले रहे हैं। आप उदार, प्रसन्न और संतुष्ट हैं और इस सकारात्मक सोच के कारण आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा। आप अपने भावनाओं को महसूस कर रहे हैं और वे आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। आप आज अपनी प्यार भरी भावनाओं को व्यक्त करने की इच्छा रखेंगे और यह आपकी विशेषता है कि आपका दृष्टिकोण हमेशा सकारात्मक रहता है। आज आपका अहम पूरी तरह से तृप्त होगा, क्योंकि आपके नेतृत्व और संगठन में दिए गए बहुमूल्य योगदान के लिए आपको सम्मानित किया जाएगा। आप पर्दे के पीछे रहकर अच्छे काम नहीं कर सकते, इसलिए आपको अपनी प्रतिभा और क्षमता को खुलकर सामने लाना होगा, खासकर उन मुद्दों पर जिन पर आप वर्तमान में काम कर रहे हैं। कल की गई गलतियों पर आज आपको हल्का हास्य महसूस होगा। बिजनेस में विशेष उन्नति के योग्य हैं और आप अपने कार्यों को गति देने में सफल रहेंगे। हालांकि किसी नए ऑर्डर को लेने से पहले उसकी पूरी जानकारी जरूर प्राप्त करें। इस समय व्यावसायिक यात्रा को स्थगित रखना सबसे अच्छा होगा। ऑफिशियल गतिविधियों में आपकी महत्वपूर्ण भूमिका बनी रहेगी। सेहत के बारे में बात करें तो एसिडिटी और गैस की समस्या से राहत पाने के लिए आपको ज्यादा गरिष्ठ और तला भुना खानपान से बचना चाहिए। सात्विक आहार को प्राथमिकता दें। आज आपका दिन शुभ है। आपकी किस्मत पूरी तरह आपके साथ है। आपको दोस्तों और ऑफिस में खूब प्रशंसा मिलेगी, लेकिन इस सब के बीच अपनी प्राथमिक आवश्यकता यानी सेहत को न भूलें। समय पर और सही भोजन लें, क्योंकि यदि आपका शरीर स्वस्थ रहेगा तो आप खाने की किसी भी चीज का सही तरीके से आनंद ले पाएंगे। आज का राशिफल आपके लिए कई महत्वपूर्ण संभावनाओं को उजागर कर रहा है। यदि आप इंश्योरेंस पॉलिसी में निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा, क्योंकि यह भविष्य में आपकी वित्तीय सुरक्षा को मजबूत करेगा। रियल एस्टेट में निवेश करने की सोच रखने वालों के लिए भी आज का समय अनुकूल है, जिससे अच्छा रिटर्न मिल सकता है। आपकी राशि के लिए आज शेयर बाजार या म्यूचुअल फंड में निवेश करना लाभकारी साबित हो सकता है। यदि आप क्रेडिट कार्ड का उपयोग करते हैं तो आज समझदारी से खर्च करें और अपने वित्तीय प्रबंधन को बेहतर बनाएं। यदि आप लोन लेने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा, क्योंकि ग्रहों की स्थिति इस दिशा में सकारात्मक संकेत दे रही है।
मॉर्गेज रिफाइनेंसिंग के लिए भी आज का समय अनुकूल है, क्योंकि यह आपके वित्तीय बोझ को कम कर सकता है। अगर आप नई टेक्नोलॉजी गैजेट्स या मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए सही साबित होगा। ऑनलाइन बिजनेस में नए प्रोजेक्ट्स शुरू करने का विचार कर रहे हैं तो यह दिन आपके लिए शुभ है और एक अच्छा अवसर प्रदान कर सकता है। Software as a service SaaS products में निवेश करना भी लाभकारी रहेगा और इससे आपको लंबे समय तक फायदा हो सकता है। फाइनेंस और बैंकिंग से जुड़े निर्णय लेने के लिए आज का समय अनुकूल है, इसलिए अपने निवेश और वित्तीय योजनाओं को बेहतर बनाने पर ध्यान दें। स्वास्थ्य के मामले में आज आपकी राशि के लिए फिटनेस और योग पर ध्यान केंद्रित करना लाभकारी रहेगा। ऑनलाइन पैसे कमाने के नए तरीकों को एक्सप्लोर करना भी आज फायदेमंद साबित हो सकता है, जिससे आपकी आय के स्रोत में वृद्धि हो सकती है। पर्सनल फाइनेंस की योजना बनाना और अपने बजट को सही दिशा में व्यवस्थित करना आज के दिन आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। यदि आप किसी कानूनी मसले पर विचार कर रहे हैं तो लीगल एडवाइस लेना आपके लिए लाभकारी रहेगा। नई चीजें सीखने और एजुकेशनल कंटेंट पर ध्यान देने से आज आपके ज्ञान में वृद्धि हो सकती है। अगर आप लग्जरी प्रोडक्ट्स की खरीदारी करने की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए सही है, क्योंकि यह आपकी राशि के लिए शुभ संकेत दे रहा है। क्रिप्टोकरेंसी में निवेश करने का भी आज अनुकूल समय है, जिससे भविष्य में अच्छा लाभ हो सकता है। यात्रा के योग्य बन रहे हैं और किसी नए स्थान की यात्रा करने से आपको नई ऊर्जा और अनुभव प्राप्त हो सकते हैं। यदि आप अपनी वेबसाइट शुरू करने की सोच रहे हैं तो आज वेब होस्टिंग खरीदने का सही समय है। इसके अलावा डिजिटल मार्केटिंग में नए तरीकों को अपनाने से आपके बिजनेस में वृद्धि हो सकती है। आज का उपाय, आज प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान करें और साफ वस्त्र पहनें। तांबे के लोटे में पानी भरें, उसमें लाल फूल, अक्षत, चावल और रोली डालकर सूर्यदेव को अर्घ्य दें। इससे सूर्यदेव की कृपा प्राप्त होती है और आपके कार्यों में सफलता मिलती है।